हेलो प्रेंट्स वेलकूम बैक टो मैं चैनल उनलाइन शोपिंग व्लोग कैसे आप सब आई होग कि आप सब लोग ठीक होंगे सेप होंगे और मैं भी बहुत ही जाधा अच्छी हूँ मैंनी फ्लिपकार से कुछ साडिया पर्चेस की है तो मैं उसका रिव्यू आज आपके सा ठीक केकर साडिया बिना चायम वेस्ट किया चलिए प्लिपकार से चलिए पहूरता पहना हुए जी मेंनी इस का हवघ वीडियो मैंने अपने चैनल पर अपलोग किया है अगर अपने अपतोको वीडियो नहीं देखा तो उसका लिंक में नीचे डिस्क्रॉप्शन बॉक्स में देदूंगी जरू से जरूर जाके चेक आउट कर लीचे यह है उस साड़ी त्रामा कलर की यह बना रहती सिल्क साड़ी है अब देख पा रहे होंगे कितनी ज्यादा अच्छी साड़ी है टू शेड में यह साड़ी है मैं आपको दिखा दिए है सबसे पहले तो हम पल्लू से स्टार्ट करेंगे यह है इस साड़ी का रिचलुख पल्लू वाव अब देख पा रहे होंगे इसना ज्यादा प्ल्लू है इसके पल्लो के इस तरह के पिकॉक दे है और यहां पे भी यह जो देख रहे हैं और यह पिकॉक है और यह बी पूरा वुविन का वर्ख है बहुत ही जादा रिच लुक पल्लो है यह ये बीच बीच में नेवी ब्लू कलर दिया है ऐसा है इसका पल्लू ये उपर वाली बॉर्डर है और ये नीचे वाली बॉर्डर है देख सकते हैं पूरी साड़ी में इस तरह की नीचे की साइड में बॉर्डर दी है नेवी ब्लू कलर और गोल्डन कलर की और ये उपर की साइड की बॉर्डर चलिए देखते हैं पूरी साड़ी सेम है और रिवर्स साइड से आप इसके फिनिसिंग देख सकते हैं काफी नीट एंड क्लेन फिनिसिंग है बहुत जादा अच्छी साड़ी है ये और इस बूटियों की उपविन की बूटिया है ये ये कोई प्रिंट नहीं है आप देख पार है रिवर्स साइड से देखी ये उपविन के बूटिया है वूबें साड़ी है ये थाइग लूम नहीं पूरे ही साड़ी में इस तरह की छोटी-छोटी वूबें की बूटिया दी है और इस साड़ी में बहुत जादा कलर आप्शन अवे लेबें है मुझे ये कलर अच्छा लगा तो मैंने इसे पर्चेस कर लिया बहुत जादा प् अगर यही सेम साडी आप मार्केट में पर्चेस करने जाएंगे तो आपको बारा सो या पंदरा सो रुपई साडी के देने होंगे लेकिन फ्लिपकार्ट पर यह साडी को जो मुझे 7.99 रुपीज में मिली है तो देखकर इसकी कॉलिटी देखकर मुझे तो यह प्रैस बहुत कम लगते हैं आप देख सकते हैं पूरी ही साडी में इस तरह की छोटी-छोटी उबुवेन की बूटिय दी कोई प्रिंट नहीं दिया है और इस साडी का फैब्रिक भी बहुत जादा अच्छा है बनारत से सिल्क इसका फैब्रिक है और काफी सौप्ट है यह फूलने वाली साडी नहीं मुझे पर्सनली फूलने वाली साडी पसंद नहीं आती तो मैं वेसे साडी पर्चेस करती नहीं हूं काफी सौप्ट साडी है आप अकेले भी इस साडी को अच्छे तरह से ड्रैप कर सकते आप देख पा रहे होंगे पूरी ही साडी में इस तरह की छोटी- कलर है कि फेस्टिवेर कलर है इसका देख सकते हैं आप कि टॉकिंग पार्ट तक सॉलिड नहीं दिया है प्रेंट्स कि टॉकिंग के पार्ट से लेकर पल्लू तक पूरी ही इस साडी में वो बेंड की बोटिया दी है कि मुझे कि यह साडी पहुत जाद अच्छे लगी और अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब कीजे जिससे मुझे मोटिवेशन मिलती है और ऐसे ही नए वीडियो में आपके लिए लेकर आती है और आपको मेरा साडी का ड्रेस का कलेक्शन कैसा लगते है कैसा नहीं मुझे कम का कॉंट्रेस पैटन दिया है इस ताड़ी में यह चोटी वाली बॉर्डर और यह बड़ी वाली ब्लाउस का फैब्रिक पी बहुत ज्यादा अच्छा है आप इससे स्टीच करवा सकते हैं ब्रोकेड का ब्लाउस है नेवी ब्लु कलर हम किसी और साड़ी के साथ भी मिक्स पर नाच करके पहन सकते हैं तो अच्छे से टेलर के साह पास जाके इसस्टीच करवा लगा ज़िए जैसे यह साड़ी ब्लाउस में भी पूरी है यह बूटिया वोवेन की हैं देख पा रहे हैं कितना ज़दा प्यारा ब्लाउस है और नेक्स्ट इस साड़ी के बारे में त तो इतनी ज्यादा जुरत साड़ी है यह इसे एक फंप्रम्शन में पहना था तो मुझे इतने सारे कॉंप्लिमेंट्स आ है कि बहुत ज्यादा अच्छी लग रहे हो तुम बहुत अच्छी साड़ी है कहा से पर्चेस की तुमने इससा बोल रहे थे सब लोग यह बहुत ज्यादा अच्छी साड़ी है कांजीवरम सिल्क की साड़ी है और इसका प्योर कांजीवरम सिल्क जैसा ही फाप्रिक है बहुत ज्यादा अच्छी साड़ी है मेरे एक रिष्टेदार है उन्होंने सेम यही कलर की और सेम इसी पैटन की साड़ी मारकेश की उन्हें 2,000 रूपीज में मिली थी और मुझे ये सारी सिर्फ 3.99्रूपान में मिली है फ्रेंट्स आप देख सकते सेम यही सारी मेरे रिष्टेधार ने मारकेश से पर्चिस की लेकिन उन्हें बहुत सारी पैसे पेख करने पड़े लेकिन थेंग गॉड इसाड़ी मुझे ओनलाइन फ्लिपकार्ट पे मिल गई और मैंने इसे तुरंथी वाय कर लिए इतनी ज्यादा खुबसरफ प्यारी है इसाड़ी है और इसकी सॉपनेस की तुम्हें क्या ही बात को कि इतनी ज्यादा सॉप्ट साड़ी है इसकी प्लेट्स तो एसे प्यूर एक्टम प्यूर कांजी वरम जैसे साड़ी है इसकी शाइन जो वीडियो में देख रही है उससे ज्यादा रियल में ये साड़ी खुबसूरत लगती है अब जरूर से जरूर इसे पर्चेस कर कीजिए अब देख पारे हुँगे ये पूरा ही उवेन का वर्खे कोई प्रिंट नहीं दिया है ये इस साड़ी की बॉर्डर है ये इसमें पिंग कलर पर्चेत किया है ये इसका पल्लू पल्लू पे इस तरह का इस तरह की डिसाइन दी है काफी रिच लूप पल्लू है एक्चली ये साड़ी बहुत ज़्यादा रिच लूप देती है अगर आप किसी के फर्मशन में पहन के जाएंगे वेडिंग और फेस्टिव वेर के लिए बहुत ज़्यादा हैवी साड़ी है है ये अगर आप किसी के फर्मशन या पार्टी में पहन के जाएंगे तो सब लोग आपको ही देखते रह जाएंगे बहुत से लोगों ने मुझे इसके बारे में पूच्छा कि देख सकते हैं देखिए इसका लोग के साथ है कितने अच्छे लगती है पूरी साड़ी ऐसी ही है ये इसका फ्रांट ऊपर का बॉर्डर है और नीचे के साइड भी सेम ही बॉर्डर दिये हैं नीचे और ऊपर के साइड सेम बॉर्डर दिये हैं और रिवर्स साइड से इसके फिनसल देख कि प्रंट एंड बैक से कुछ ऐसे समझ ही नहीं आ रहे हैं काफी ज़्यादा प्यारी साड़ी है और इसकी फिनिसिंग भी बहुत ज़्यादा इच्छी है कहीं से भी धागे निकलने वाले नहीं है बहुत ज़्यादा अच्छी साड़ी है अब ट्रायाम में देख सकते हैं यह सारी सारा भी नहीं फूल रही है और यह इसका टखिन पार्ट है जो कि सॉलिड दिये हैं वो कब साथ अच्छी सारी है अब ज़रू से ज़रूर इस सारी को पर्चेस कीचे पर्चेस लिंक में नीचे डिसक्रप्शन वाक्स में दे कि अब आखिए इस सारी का ब्लाउज जो कि सॉलिड है इसकी इलबो क्यूज बनाई है मैं इसे खुद स्टिच किया है प्रेंड्स आप देख सकते हैं प्रिंसेस कट में मैंने इसे स्टिच करवाया जो और किया है आपको मेरा पूरा कलेक्शन कैसा लगा और यह ब्लाउज कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताईए मुझे परसनली बहुत जादा अच्छा लगेगा और मुझे इसी प्याद दे के रहिए और सपोर्ट करती रही अब के सपोर्ट के बेना में आगे नहीं बढ़ सकती तो प्लीज फ्रेंट कमेंट कीजे लाइक कीजे, शेर कीजे और सब्सक्राइब कीजे बाबाई